Hello guys, welcome to all of you learn with me. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learn with me में। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और अगर ये वीडियो आपको पसंद है तो इसे लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम Coding decoding का लास्ट पार्ट हमारा पढ़ेंगे, उसके बाद हम नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे। Coding decoding का आज ये चैप्टर जो हम, जो हम क्वेश्चन करेंगे वो आएगा हमारा फाइव मार्क्स का। इसमें हम दो टाइप का पढ़ेंगे, एक टाइप का रहेगा जो हमेशा मेंस में ही पूछा जाएगा, ये प्री में नहीं पूछा जाएगा। दूसरे टाइप का हम पढ़ेंगे, वो भी क्या रहेगा, वो प्री और मेंस दोनों में पूछा जाता है। अगर वो प्री में पूछा जाएगा तो बैंक के एग्ज़ाम में हमेशा वो पीओ के एग्ज़ाम में ही पूछा जाता है, क्लर्क के एग्ज़ाम में वो नहीं पूछा जाता है, ठीक है, और मेंस में पूछा जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम। पहला क्वेश्चन ये रहा हमारे सामने। ये क्वेश्चन जो दिए हुए हैं वो ये कंडीशन वगैरह सब इंग्लिश में लिखी हुई है। मैं आप लोगों को इसे ट्रांसलेट करके सिखाऊंगी कि इसका क्या बोल रहा है ये। और अगर हम किसी कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम की तैयारी करें तो हमारे लिए इतनी इंग्लिश आना बहुत ज़रूरी हो जाता है, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में लिखा रहता है, बहुत ही आसानी से हम इसे समझ सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्या लिखा है पहला क्वेश्चन हमारा, study the following information to answer the given question. नीचे दी गई इन्फॉर्मेशन को पढ़ के हमें दिए गए क्वेश्चन का आंसर करना है। जैसे कि लेटर की कोड क्या दी हुई है हमारी, आई, आई का कोड क्या दिया हुआ है, स्टार, मतलब आई को कोड किया गया है स्टार से, ठीक है। और के, के को कोड किया गया है सिक्स से। वैसे ही डी, डी को कोड किया गया है एन से। अगर ये सारे लेटर्स कहीं पे आते हैं तो हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे, इसे वैसे कोड करेंगे। जैसे कहीं पे हमारा अगर टी आ गया तो हम टी को क्या लिख सकते हैं, टी की जगह पे हमें कोड करके हमें क्या लिखना पड़ेगा, फाइव लिखना पड़ेगा। ये तो हुआ, बट इसके आगे एक ऑब्जेक्शन आ जा रहा है जो क्या है हमारा कंडीशन। एक ऑब्जेक्शन क्या जा रहा है हमारा, कंडीशन। कंडीशन लगा दिया गया इस पर। क्या कंडीशन लगा दिया गया, कह रहा है कि if the first letter is vowel, मतलब अगर पहला लेटर कोई हमें जो वर्ड दिया रहेगा उसका अगर पहला लेटर वॉवेल है, पहला लेटर वॉवेल है and the last letter is consonant, और लास्ट लेटर क्या है, कॉन्सोनेंट है, the codes are to be interchange, मतलब वॉवेल की जगह पे कॉन्सोनेंट आ जाएगा, कॉन्सोनेंट की जगह पे वॉवेल आ जाएगा। ऐसे हमें कोड करना होगा। जो वॉवेल का कोड रहेगा वो लास्ट पे आ जाएगा, जो कॉन्सोनेंट का कोड रहेगा वो पहले आ जाएगा। इन दोनों का कोड क्या हो जाएगा, बदल जाएगा, ठीक।
दूसरा कंडीशन क्या बोला गया है हमें? If the first letter is consonant and the last letter is vowel, अगर पहला लेटर कॉन्सोनेंट है और लास्ट लेटर वॉवेल है, both are to be coded as the code for consonant. तो दोनों को कैसे कोड किया जाएगा? कॉन्सोनेंट को तो हम कॉन्सोनेंट के हिसाब से करेंगे, वॉवेल का भी कोड क्या होगा, जो इस कॉन्सोनेंट का कोड होगा वही वॉवेल का हो जाएगा। ये हमारी कंडीशन हो गई, ठीक है। तीसरी कंडीशन क्या दी हुई है? If the, if both the first and the last letters are vowels, मतलब पहला लेटर भी वॉवेल है और लास्ट लेटर भी वॉवेल है, both are to be coded as hash, मतलब इसको भी हम हैज़ से कोड करेंगे, इसको भी हम हैज़ से कोड करेंगे। ये हमारी कंडीशन लगा दी गई है, ठीक है। तो ये कंडीशन रहा हमारा। जब हम एग्ज़ाम में सॉल्व करेंगे तो हम किस तरीके से सॉल्व करेंगे ये मैं आप लोग को आगे बताती हूँ। तो चलिए चलते हैं हम हमारे क्वेश्चन की तरफ। ये रहा आप लोगों के सामने हमारा क्वेश्चन, लेटर और कोड भी दिए गए हैं ऊपर भी, आप देखिएगा। सबसे पहले मैं सॉल्व करते समय एग्ज़ाम में क्या करना होगा, मैं क्या करूँगी, सबसे पहले कंडीशन को लिख लूँगी। क्या कंडीशन, एक कंडीशन दिया होगा हमारा, ऐसे शॉर्ट फॉर्म में मैं लिख लूँगी। फर्स्ट लेटर वॉवेल है मेरा और लास्ट लेटर अगर कॉन्सोनेंट है तो दोनों को क्या करना है मुझे, चेंज। मैं ऐसा लिख लूँगी एग्ज़ाम में। दूसरी कंडीशन क्या दी गई मेरी, फर्स्ट लेटर क्या है, कॉन्सोनेंट है and the last letter is क्या है, वॉवेल है, तो क्या करना है मुझे, कॉन्सोनेंट के हिसाब से आएगा। ठीक है भैया, कॉन्सोनेंट मैंने लिख लिया। तीसरी कंडीशन क्या दी गई है, first and last letter are vowel, ये दोनों वॉवेल है तो क्या करूँगी मैं, हैज़ से कोड करूँगी। ठीक, मैंने ऐसा लिख लिया एग्जाम में शॉर्ट फॉर्म में, ताकि मुझे बार बार क्वेश्चन को देखना ना पड़े। ठीक, अब पहला क्वेश्चन क्या दिया गया हमारा, P D A O C I, इसे हमें क्या करना है, कोड करना है। तो हम इसे कोड कैसे कर सकते हैं, अगर सिंपल दिया रहता है तो हम पी की कोडिंग पी लिख देते, डी की कोडिंग डी के हिसाब से लिख देते, ए की कोडिंग ए की जो कोडिंग दी हुई है उसके हिसाब से लिख देते। पर यहाँ पे क्या कर दिया गया है, हमें दो तीन कंडीशन दे दी गई है, तो देखने की कौन सी कंडीशन इसको क्वेश्चन को फॉलो करती है। पी पहला क्या है, ये हमारा क्या हो गया, पी क्या है हमारा कॉन्सोनेंट, आई क्या है वॉवेल। तो देखते हैं कॉन्सोनेंट और वॉवेल की कोई सी कंडीशन है क्या। सेकंड कंडीशन इसको फॉलो कर रही है कॉन्सोनेंट और वॉवेल की। कॉन्सोनेंट और वॉवेल है तो दोनों को किसके अकॉर्डिंग करना है, कॉन्सोनेंट के अकॉर्डिंग। तो पी और आई की कोडिंग किसके हिसाब से होगी, जो क्या किसकी कोडिंग होगी, पी की कोडिंग के हिसाब से, क्योंकि कॉन्सोनेंट के हिसाब से करना है हमें। तो पी की कोडिंग क्या दी हुई है हमें क्वेश्चन में, एट द रेट, तो इसका आ गया हमारा एट द रेट। आई की कोडिंग भी वही होगी, वॉवेल की कोडिंग भी वही होगी जो क्या है कॉन्सोनेंट के, मतलब जो क्या है पी की है। तो लास्ट में भी हमारा क्या आ जाएगा, एट द रेट। बचे क्या, डी ए ओ सी। अब डी ए ओ सी के लिए कुछ कंडीशन नहीं दी हुई है, तो इसलिए हम क्या करेंगे, उसकी कोडिंग जो क्वेश्चन में दी गई है उसी से कर देंगे। डी की कोडिंग क्या दी गई है, एंड दी गई है। ए की कोडिंग क्या दी गई है, थ्री दी गई है। ओ की कोडिंग क्या दी गई है हमें, वन दी गई है।
और सी की कोडिंग क्या दी गई है हमें? परसेंट दी गई है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? At the rate and three one percent at the rate. जहाँ पे ये ऑप्शन दिया रहेगा उसे हम क्लिक कर देंगे और वही इसका आंसर होगा। ठीक है, चलिए अब हम चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। आई होप सो कि आप लोगों को ये सब समझ आ रहा होगा। तो अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है? अगला क्वेश्चन दिया हुआ हमारा U I T J P U, हमें इसकी कोडिंग करनी है। इसकी कोडिंग कैसे करेंगे अब हम, चलिए देखते हैं। इसकी कोडिंग करेंगे हम U I T J P U. पहला लेटर क्या है? वॉवेल। दूसरा लास्ट लेटर भी क्या है? वॉवेल। वॉवेल वॉवेल का कहीं पे कुछ है क्या? थर्ड पे कंडीशन दी गई है वॉवेल की, तो वॉवेल की कंडीशन क्या दी गई है? हैज़, मतलब वॉवेल जो है दोनों वॉवेल को हैज़ से कोड कर देंगे। ठीक है भाई, हैज़ से कोड कर दिया मैंने यू और यू को, बचा क्या? I T J P. I की कोडिंग क्या हो जाएगी जो क्वेश्चन में दी गई है? स्टार। टी की कोडिंग क्या हो जाएगी जो क्वेश्चन में दी गई है? फाइव। जे की कोडिंग क्या हो जाएगी जो क्वेश्चन में दी गई है? हैज़। और पी की कोडिंग क्या हो जाएगी जो क्वेश्चन में दी गई है? At the rate. Hash star five at the rate, sorry hash star five hash at the rate hash, ये क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा हो जाएगा। जहाँ पे ये कोडिंग दी रही है वही हमारा आंसर रहेगा। ये समझ आ रहा है क्योंकि हमें देखो हैज़ हैज़ को लेके कंफ्यूजन नहीं हो रहा है, ये तो कंडीशन में था कि हैज़ होना है, हमें यू की कोडिंग नहीं लेनी है, हमें क्या लेना है? हैज़ लेना है। इसकी पहले और लास्ट लेटर अगर वॉवेल होगा तो इसकी जगह हमें क्या ले लेना है? हैज़ ले लेना है इसको कोड करने के लिए। और जे की कोडिंग क्योंकि हैज़ ही हुई है इसलिए यहाँ पे भी हैज़ आ गया। आई होप सो आप लोगों को ये क्लियर होगा। तो चलिए अगले चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या लिखा है हमारा? D U R M K, इसे हमें कोड करना है। तो चलिए कोड करते हैं हम डी यू आर एम के। ठीक, क्या लिखा है हमारा? D U R M K. D क्या है हमारा? डी है हमारा कॉन्सोनेंट, के क्या है हमारा कॉन्सोनेंट। अब देखते हैं हमारी कोई कंडीशन ऐसी है क्या कि जो कॉन्सोनेंट कॉन्सोनेंट को फॉलो करती है। Vowel consonant, consonant vowel, vowel vowel, तो कॉन्सोनेंट और कॉन्सोनेंट को फॉलो नहीं कर रही। तो अब हम कैसे कोड करेंगे? क्योंकि इसमें कोई कंडीशन नहीं दी हुई है इसलिए हम इसको क्वेश्चन के अकॉर्डिंग इसका कोड कर देंगे। डी को हमें लिखना है एंड, तो लिख दिया हमने एंड। यू को हमें लिखना है नाइन, तो लिख दिया हमने नाइन। आर को हमें लिखना है सेवन, तो लिख दिया हमने सेवन। एम को हमें लिखना है डॉलर, तो लिख दिया हमने डॉलर। के को हमें लिखना है हमें सिक्स, तो लिख दिया हमने सिक्स। अब जहाँ पे कुछ ऑप्शन में हमारा and nine seven dollar six होगा वही हमारा आंसर होगा। ठीक है, समझ आ रहा होगा और पढ़ने में मज़ा आ रहा होगा। तो चलिए अब हम चलते हैं हमारे लास्ट क्वेश्चन की तरफ। इस कोडिंग का क्या है ये क्वेश्चन हमारा?
E T U C P J क्या है हमारा? E T U C P J पहला लेटर क्या है? वॉवेल लास्ट लेटर क्या है? कॉन्सोनेंट देखते हैं कोई इसकी कंडीशन फॉलो कर रही क्या? तो हाँ बिल्कुल फॉलो कर रही पहली कंडीशन वॉवेल और कॉन्सोनेंट की। पहला लेटर वॉवेल है लास्ट लेटर कॉन्सोनेंट है फॉलो कर रहा है। इसमें क्या करना है हमारे दोनों कोड को हमें इंटरचेंज कर देना मतलब जो जे की कोडिंग है वो आ जाएगी यहाँ पे, जो ई की कोडिंग है वो चली जाएगी वहाँ पे। ई की जगह पे जे की कोडिंग और जे की जगह पे ई की कोडिंग ठीक है? तो जे की कोडिंग क्या है हमारी? जे की कोडिंग हमारी हैज़ तो हैज़ आ जाएगा सामने पे। ई की कोडिंग क्या है हमारी? ई की कोडिंग है फोर तो फोर आ जाएगा हमारा लास्ट पे और बाकी कोडिंग एज इट इज़ लिखा जाएगा, ठीक है? टी की कोडिंग क्या है? फाइव यू की कोडिंग क्या है हमारी? नाइन सी की कोडिंग क्या है हमारा? परसेंट पी की कोडिंग क्या है हमारा? एट द रेट ठीक है? तो जहाँ ऑप्शन पे हमें लिखा दिखा गया hash five nine percent at the rate वही एट द रेट फोर वही हमारा आंसर होगा। ये पहला क्वेश्चन पूरा हमारा कंप्लीट हो चुका है और इस कंडीशन वाले क्वेश्चन को हम किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं ये सब मैंने बता दिया और मुझे उम्मीद है कि आप लोग को ये समझ आया होगा। तो इसी तरीका का एक और क्वेश्चन ले लेते हैं। तो चलिए चलते हैं, ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन। इसमें दिया हुआ है हमें नंबर की कोडिंग और नंबर दी हुई है और उसका कोड दिया गया है। पिछले क्वेश्चन में हमें लेटर दिया गया था और उसका कोड दिया गया था, इसमें नंबर है और उसका कोड है। फाइव को कोड करना है हमें पी, नाइन को कोड करना है हमें डॉलर से, वन को कोड करना है हमें एम से, थ्री को कोड करना है हमें एट द रेट से। इस तरीके से हमें क्या करना है, कोड करना है, ठीक है। तो इस पर भी एक कंडीशन लगा दिया गया है, भाई एग्जामिनर मेंस का ले रहा है तो कंडीशन तो देगा ही देगा, ऐसे ही लड्डू वाले क्वेश्चन नहीं देगा, ठीक है। कंडीशन लगा दिया इसने एक। पहली कंडीशन क्या बोल रहा है, if the first is first number is odd, मतलब अगर पहला नंबर मेरा ऑड है मतलब विषम संख्या है, and fourth number is even, पहला और लास्ट नहीं बोला इसमें, इसने बोल दिया कि पहला नंबर अगर विषम संख्या है और चौथा नंबर जो है वो क्या है, इवन है, मतलब सम संख्या है, then both are to be coded as plus, मतलब दोनों को किससे कोड करेंगे हम, प्लस से। पहला और फोर्थ लेटर, पहला लेटर अगर विषम संख्या ऑड नंबर है और चौथा लेटर अगर सम संख्या इवन नंबर है, तो दोनों की जगह पहले और चौथे की जगह पे हमें क्या करना है, प्लस करना है और बाकी एज इट इज़ लिख देंगे कोड को, ठीक है। पहली कंडीशन समझ आ गई। अब चलते हैं हम हमारी दूसरी कंडीशन की तरफ। दूसरी कंडीशन क्या बोल रहे हैं, if the first number is even. अब इसमें क्या बोल रहा है कि पहला नंबर अगर इवन है और लास्ट बोल रहा है इसमें लास्ट नंबर क्या है, ऑड है। पहला नंबर अगर सम है और लास्ट नंबर क्या है, विषम है, then both are to be coded as the code for even. तो दोनों को कैसे करना है, इवन के अकॉर्डिंग, मतलब सम संख्या के अकॉर्डिंग दोनों को कोड कर देंगे। यहाँ पे भी इवन का जो कोड रहेगा वही आएगा और लास्ट में भी जो इवन का कोड रहेगा वही आएगा। दूसरी कंडीशन समझ आ चुकी होगी। चलिए अब हम चलते हैं हमारी तीसरी कंडीशन की तरफ। तीसरी कंडीशन क्या बोल रहा है हमें, if both the first and last number are odd, अगर पहला और आखिरी दोनों नंबर क्या है हमारा ऑड है, तो both are to be coded as dollar. तो दोनों को क्या करना है हमें, डॉलर। इन दोनों की भी जो संख्या लिखी रहेगी उसका कोड नहीं आएगा, इन दोनों की जगह पे क्या आ जाएगा हमारा डॉलर, और बाकी के कोड को हम लिख देंगे। ठीक है, तीसरी कंडीशन भी समझ आ गई होगी। तो अब हम क्या करेंगे, चलिए अब हम चलते हैं हमारे क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन ये रहा आप लोगों के सामने और मैं पिछले कंडीशन को यहाँ पे लिख लूँगी पिछले क्वेश्चन की तरह। ठीक है, पहली कंडीशन क्या है मेरी, फर्स्ट और फोर्थ। फर्स्ट क्या होना चाहिए मेरा, ऑड होना चाहिए, विषम होना चाहिए, और फोर्थ क्या होना चाहिए, इवन होना चाहिए। तो किससे कोड हो जाएगा, प्लस से। अब क्या है हमारा, फर्स्ट है और ये क्या है, लास्ट है। फर्स्ट और लास्ट से कैसे कोड करूँगी मैं, फर्स्ट अगर मेरा क्या रहेगा, फर्स्ट रहेगा अगर मेरा इवन और लास्ट रहेगा मेरा अगर ऑड, तो मुझे क्या कोड करना पड़ेगा, इवन के अकॉर्डिंग। ठीक है, और एक कंडीशन क्या दी हुई है, लास्ट और फर्स्ट दोनों क्या रहेगा, ऑड, तो मैं कैसे कोड करूँगी, both are to be coded as dollar, dollar से कोड कर दूंगी। ठीक है, तो चलिए क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है मेरा, nine four one five six seven, ये मुझे क्वेश्चन दिया गया है, इसे मुझे कोड करना होगा nine four one five six one. अगर कंडीशन नहीं दी हुई तो हम डायरेक्ट सॉल्व कर देंगे कि इसका कोड ये है, इसका कोड ये है, पर कंडीशन ज़रूर दी रहती है। तो हम देखते हैं कि हमारा कौन सा कंडीशन फॉलो कर रहा है। नाइन नाइन क्या है, एक विषम संख्या है, मतलब एक ऑड नंबर है। सेवन क्या है, विषम संख्या है, मतलब क्या है, ये एक ऑड नंबर है। ऑड और ऑड है तो देखते हैं कि कौन सी कंडीशन इसको फॉलो करती है। Odd even, even odd, odd odd, मतलब ऑड और ऑड फॉलो कर रही है। पहला लेटर ऑड, आखिरी लेटर ऑड, पहला लेटर सॉरी पहला नंबर ऑड और लास्ट नंबर भी ऑड, मतलब दोनों अगर विषम संख्या है तो हम इसको कैसे कोड करेंगे, डॉलर से, डॉलर और डॉलर, और बाकी का कोड हम लिख देंगे। फोर वन फाइव सिक्स, तो फोर का कोड क्या दिया हुआ है हमें, टी, और वन का कोड क्या दिया हुआ है हमें, एम, फाइव का कोड क्या दिया हुआ है हमें, पी, और सिक्स का कोड दिया हुआ है हमें एल। मतलब जहाँ जिस भी ऑप्शन पे लिखा रहेगा dollar T M P L dollar, वही हमारा आंसर होगा। ठीक है, आई होप सो कि आप लोग को ये क्वेश्चन भी समझ आ गया होगा कि नंबर की कोडिंग दी रहेगी तो हम कैसे करते हैं। ठीक, मैंने तो ये एक क्वेश्चन कराया नंबर के हिसाब से, एक क्वेश्चन लेटर के हिसाब से। हो सकता है कि एग्जाम में क्या आ जाए, लेटर और नंबर मिक्स आ जाए। जैसे आई के का कोड लिखा हुआ था पहले क्वेश्चन में, वैसे यहाँ पे फाइव और नाइन का कोड लिखा तो ये मिक्स करके आ जाए। आई की कोडिंग दी हुई है स्टार, के की कोडिंग दी हुई है सिक्स, फाइव की कोडिंग दी हुई है पी, नाइन की कोडिंग दी हुई है डॉलर, इस तरीके से। तो उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि ये हमने सीख लिया अब करना, ठीक है। तो चलिए अब हम ले लेते हैं हमारे अगले क्वेश्चन को, जो कि क्या है three two nine eight zero four, ये हमारा क्वेश्चन दिया हुआ है। तो इसमें हम देखते हैं कि हमारी कौन सी फॉलो कर रही है कंडीशन, ऑड ऑड फॉलो कर रहा है क्या? ये तो ऑड है बट ये इवन है, नहीं। ऑड इवन है क्या? नहीं। पहला और चौथा देखना है अब हमें। पहला ऑड है, हाँ ऑड है। Fourth letter one two three four even है, हाँ इवन है। सम विषम, सॉरी पहला विषम संख्या है और चौथा क्या है, सम संख्या है, बिल्कुल। तो अब हम कैसे कोड करेंगे इसको? अब हम कोड करेंगे किसके अकॉर्डिंग करना है हमें, प्लस से। पहला प्लस हो जाएगा और चौथा क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। बाकी की कोडिंग हम ऐसे ही लिख देंगे। टू की कोडिंग क्या दी हुई है हमें, टू की कोडिंग दी हुई है हमें जेड, नाइन की कोडिंग दी हुई है हमें डॉलर, क्वेश्चन से मैं देख सकती हूँ, और ज़ीरो की कोडिंग दी हुई है मुझे स्टार, फोर की कोडिंग दी हुई है मुझे टी। तो जहाँ पे भी लिखा होगा हमारा plus Z dollar plus star T, वही हमारा आंसर होगा, ठीक है। तो चलिए इसका मैं अगला क्वेश्चन ले लेती हूँ, जो कि इस क्वेश्चन का लास्ट क्वेश्चन है। तो चलिए चलते हैं, हम चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि क्या है two zero four one nine five. तो देखते हैं कौन सी कंडीशन इसको फॉलो कर रही। ये दिया हुआ है हमारा इवन, ये दिया हुआ है हमारा ऑड, ठीक है, ये फॉलो कर रहा है हमारा। तो चलिए अब हम देखते हैं इसमें क्या लगेगा, हमारा इवन के अकॉर्डिंग कोडिंग होगी, मतलब टू के हिसाब से हमारी इसकी कोडिंग हो जाएगी। तो टू की कोडिंग क्या दी हुई है हमें, जेड, तो हम ले लेंगे जेड, टू की कोडिंग ले लेंगे हम जेड। वैसे ही यहाँ पे भी क्या हो जाएगा जेड, क्योंकि टू की कोडिंग के अकॉर्डिंग हमें कोड करना है, ठीक है। तो अब हम देखते हैं कि ज़ीरो की कोडिंग क्या दी हुई है। ज़ीरो की कोडिंग दी हुई है हमें स्टार, फोर की कोडिंग दी हुई है टी, वन की कोडिंग दी हुई है एम, नाइन की कोडिंग दी हुई है हमें डॉलर। तो जिस भी ऑप्शन में लिखा होगा Z star T M dollar Z, वही हमारा आंसर होगा, ठीक। ये वाली कंडीशन भी इस क्वेश्चन समझ आ चुके होंगे। तो अब हम चलते हैं हमारे अगले टाइप के क्वेश्चन में, जो कि ये रहा, ठीक। यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है Mohan is honest. Mohan is honest को कोड किया गया है one hash thirteen, nine at the rate nine, nineteen at the rate eight. C is dangerous को कोड किया गया है इस कोडिंग के हिसाब से, और कैट डॉग पिजन को कोड किया गया है इस कोडिंग के हिसाब से। अब मुझे इसका कोड कैसे निकालूंगी मैं, ये तो समझ आ रहा है कि तीन लेटर हैं तो तीन उनके कोड दिए गए हैं, मतलब इन तीनों लेटर के एक एक कोड होंगे। हो सकता है कि वो कोड इस ऑर्डर पे हो। हो सकता है कि वो कोड आगे पीछे कहीं पे भी दिए हो, दो तीन एक, एक दो तीन, कैसे भी कोड हो सकते हैं। ठीक है, तो अब हम इसे कैसे सॉल्व करेंगे? अब हमें इसका कोड ढूंढना पड़ेगा। सबसे छोटा लेटर को हमें सबसे पहले लेना है। आई और एस, ई सबसे छोटा लेटर है, तो अब हम इसे क्या करेंगे, सॉरी सबसे छोटा वर्ड को हम सबसे पहले लेंगे। तो ईज हमारा सबसे छोटा वर्ड है, तो अब हम इसे ही सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। ईज का क्या कोड हो सकता है? सबसे पहले तो मैं देखूंगी कि number, number value, number value coding decoding solve करने में बहुत हेल्प करती है, ये मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था। तो आई की क्या होती मेरी नाइन, एस की क्या होती मेरी नाइनटीन। कहीं पे नाइन और नाइनटीन से कुछ कोड दिख रहा है क्या? हाँ भाई, एक दिख रहा है मुझे nine at the rate nine, एक दिख रहा है मुझे nineteen at the rate eight. हो सकता है ये हो, हो सकता है ये हो। ठीक है, अब देखती हूँ मैं ये एट कहाँ से आया। नाइनटीन अगर मैं लिख दूँ तो ये एट कहाँ से आया, तो हो सकता है कि पहले वाले का माइनस कर दिया हो। और अगर ये नाइन और नाइन ले लूँ तो ये नाइन कहाँ से आया, हो सकता है एक बार इसे ले लिया गया हो, दोबारा भी इसे ही ले लिया गया हो। तो चलिए अब मैं एक दूसरा वर्ड लेती हूँ जिससे कि मुझे समझ आ जाए कि कौन सा कोड लिया गया है। तो अब मुझे देखना होगा, मैं ले ली मान लो सी को, सी ले ली मैं, सी का कोड क्या हो सकता है। सबसे पहले मैं लिखूँगी एस की नंबर वैल्यू नाइनटीन, एच की एट, ई की फाइव। अब नाइनटीन एट फाइव से सेकंड वाली सेंटेंस में कुछ दिख रहा है क्या मुझे? नाइनटीन एट फाइव से नाइनटीन एट और फाइव मुझे मिल गया एट हैज़ और नाइनटीन। यही कोड मतलब क्या है, इसका कोड है, क्योंकि एट हैज़ और नाइनटीन मुझे मिल चुका है। अब मैं कैसे देखूंगी, एस, एस का कोड लिया गया है पहले नाइनटीन, मतलब पहले वाला जो लेटर है उसको लिख दिया गया है लास्ट में। ठीक है भाई, एच मतलब दूसरा वाला लेटर है उसको लिख दिया गया है सबसे पहले। हो सकता है कि ये दूसरा स्टार्टिंग से दूसरा हो या फिर लास्ट से दूसरा हो, क्योंकि एच बीच में आ रहा है, या फिर ऐसा हो सकता है कि बीच वाली वैल्यू को लिया गया हो। ठीक है, तो कुछ भी हो सकता है। तो ईज़ का अगर मैं देखूं तो ईज़ में मैंने लिया था nine at the rate nine और nineteen at the rate eight. Nine का ये नाइन आ गया स्टार्टिंग से, नाइन का ये नाइन आ गया लास्ट से, मतलब क्या ले रहा है ये कोड मुझे समझ आ चुका है। मैं कैट से जैसे ले लूँ, कैट का मुझे क्या मिलेगा three one twenty, three one twenty है, तो इसका क्या ले लेंगे हम, थ्री और वन से एक कोड मिल रहा है मुझे वन हैज़ थ्री। क्या समझ आ रहा है मुझे कि पहला वाला जो लेटर है उसे हमें लास्ट में लिखना है, सेकंड वाला जो लास्ट लेटर है उसे हमें क्या लिखना है, फर्स्ट पे लिखना है, क्योंकि इससे पता चल रहा है कि ये सेकंड लास्ट आएगा। बाकी डॉग से भी ये नहीं पता चल पाएगा कि फर्स्ट है कि सेकंड, सी से भी नहीं पता चल जाएगा कि फर्स्ट है कि सेकंड, कैट से भी नहीं पता चला, बट इससे मुझे ये दिमाग लगा पा रही हूँ मैं कि ईज में भी नाइन और नाइन लिया है, मतलब क्या लिया है, ये एक बार पहले स्टार्टिंग का लिया है, आई एस से एक बार क्या लिया है, ये स्टार्टिंग का ले लिया फर्स्ट लेटर, जैसे कि कैट में लिया गया है first has one has three, मतलब स्टार्टिंग वाले को लिया गया, लास्ट में ये नाइन आ गया, लास्ट में ये थ्री आ गया, लास्ट में एस, और फिर स्टार्टिंग से सेकंड वाले को लिया गया फर्स्ट में, स्टार्टिंग से स्टार्टिंग से सॉरी लास्ट से सेकंड वाले को लिया गया है फर्स्ट में। ये समझ आया? चले एक बार मैं और बता देती हूँ। मैंने लिखा मोहन, मोहन की कोडिंग क्या हो सकती है, thirteen fifteen eight one fourteen. Thirteen fifteen eight one fourteen से हमें कुछ कोड मिल रहा है क्या? मिल, मिल रहा है मुझे वन हैज़ थर्टीन। वन क्या है, लास्ट से सेकेंड लेटर वन, ये लास्ट से सेकेंड लेटर है हमारा वन। थर्टीन क्या है, स्टार्टिंग से फर्स्ट लेटर है, समझ आ चुका होगा ये। अब हैज़ और एट द रेट, पूरे कोडिंग में हैज़ और एट द रेट ही कोड चल रहा है। अब मैं इसे कैसे निकालूँ, मोहन में मिला मुझे हैज़, मोहन में अब मैं काउंट कर लेती हूँ कितने लेटर हैं, one two three four five, मतलब फाइव लेटर हैं तो आया हैज़, ठीक है भाई। आई एज इज़ टू है, मतलब एट द रेट टू है तो आया एट द रेट, और ऑनिस में सिक्स है मतलब आया एट द रेट। इससे क्या पता चल रहा है, जहाँ भी लेटर्स जो हैं वो अगर उनकी काउंटिंग सम संख्या में आएगी, अगर इवन नंबर पे आएगी तो क्या हो जाएगा एट द रेट, अगर ऑड नंबर पे आएगी तो क्या हो जाएगा हैज़, ठीक है। तो वैसे ही हमें अब कोड करना होगा। व्हाट इज़, हमारे क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं। अब हम क्या है क्वेश्चन हमारा, what is the code of people. People का हमें कोड निकालना है, P E O P L E. यहाँ पे सबसे पहले मैं काउंट कर लेती हूँ, one two three four five six. Six है मतलब क्या है, इवन है। इवन में हमें क्या मिला था, इवन में हमने कोड किया था एट द रेट, इवन में एट द रेट कोड हो गया। अब क्या किया था मैंने, स्टार्टिंग पे क्या लिखा था, लास्ट से जो सेकंड लेटर है उसकी नंबर वैल्यू, और लास्ट में क्या लिखा था, जो फर्स्ट की नंबर वैल्यू है वो twelve, at the rate sixteen इसका आंसर होगा। क्वेश्चन इसी तरीके से पूछा जाएगा। तो अग, अगला क्वेश्चन है हमारा, what is the code of air. Air का कोड पूछना पूछा है हमें, ए आई आर, एयर का कोड कैसे कोड करूँगी मैं। सबसे पहले तीन है मतलब ऑड है मतलब विषम संख्या, तो आ जाएगा हैज़। उसके बाद लिखूँगी मैं लास्ट से सेकेंड लेटर आई है, उसकी प्लेस वैल्यू नाइन, स्टार्टिंग वाला लेटर है हमारा ए, उसकी प्लेस वैल्यू है वन, मतलब नाइन हैज़ वन इसका आंसर होगा, ठीक है। अब एक क्वेश्चन आपको किस तरीके से पूछा जा सकता है, जैसा इसमें क्या बोल रहा था, वर्ड दिया हुआ था और हमें इसकी कोडिंग निकालनी थी। अब एक कोड दिया रहेगा, मान लो कोड दिया है नाइनटीन हैज़ थ्री। अब मुझे इसका वर्ड निकालना है कि कौन सा वर्ड हो सकता है, तो ऑप्शन तो दिए हुए रहेंगे। ऑप्शन मान लो तीन से चार ऑप्शन दिए हुए हैं। ऑप्शन में क्या लिखा हुआ है, पहला ऑप्शन लिखा है मेरा मान लो class, C L A double S class, दूसरा carrot, C A double R O T carrot, तीसरा लिखा है मुझे जी ओ ई एस गोज, चौथा लिखा है मुझे clear, C L E A R S. अब मुझे कैसा पता चलेगा कि इसका क्या हो सकता है कोड, तो नाइनटीन कहाँ से आ रहा था हमें, लास्ट सेकेंड लास्ट लेटर से, तो सेकेंड लास्ट लेटर क्या है, एस, मतलब ये हो सकता है, ओ मतलब ये नहीं हो सकता क्योंकि इसकी प्लेस वैल्यू तो फिफ्टीन होती है, ई, ई का आता है फाइव, मतलब ये भी नहीं हो सकता, और क्लियर्स एक आर का होता है एटीन, मतलब ये भी नहीं हो सकता, मतलब डायरेक्ट डायरेक्ट मिल गया मुझे ये। अगर ये मान लो इसमें से अगर ये ऑप्शन भी मिलता है, यहाँ पे एस होता तो फिर मैं क्या करती, ये भी हो सकता है, फिर मैं चेक करती सामने तीन और तीन, तीन और तीन दोनों में है क्योंकि सी की प्लेस वैल्यू तीन होती है। अब मैं काउंट कर लेती, एक दो तीन चार पाँच, पाँच है मतलब ऑड का आ रहा था मेरा हैज़, मतलब क्लास ही इसका आंसर होगा, और इसमें क्योंकि छः है, छः का तो एट द रेट होता है, मतलब ये ऑप्शन नहीं होगा, ठीक है। इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ये तो एक क्वेश्चन हुआ इस तरीके का। इसी में आप लोगों को जैसे वन हैज़ थर्टीन लिखा था, इसमें तो ये कहाँ से आया था, ये ऑड इवन के फॉर्मूले से, मतलब या तो ऑड होगा या तो इवन होगा, ऑड हुआ तो हैज़, इवन हुआ तो एट द रेट। वैसे ही हमें वॉवेल और कॉन्सोनेंट से पूछा जा सकता है कि वॉवेल होगा तो एक सिंबल और कॉन्सोनेंट होगा तो दूसरा सिंबल। वैसे ही वॉवेल अगर स्टार्टिंग से ले सकता है, वॉवेल लास्ट से ले सकता है, कॉन्सोनेंट ले सकता है, वैसे ही और वॉवेल की काउंटिंग ले सकता है कि इतने वॉवेल हैं तो ये आया है, इतने कॉन्सोनेंट है तो ये आया है। मिडिल वैल्यू ली जा सकती है, इन लोगों की मिडिल वैल्यू किसी की ली जा सकती है कि वन कहाँ से आया तो बीच में जो लेटर पड़ रहा है उनमें से वन आया। और ली जा सकता है कि इसका किसी वर्ड लेटर का अपोजिट लिखा हुआ है, फर्स्ट लेटर का अपोजिट हो सकता है, जैसे एयर ही था, फर्स्ट लेटर का अपोजिट हो सकता है जेड, इसका लास्ट लेटर का अपोजिट हो सकता है आई। इस तरीके से कोडिंग दी हुई रहेगी। ये हम कब पढ़ेंगे, जब हम प्रैक्टिस, हमारे सारे चैप्टर जब कंप्लीट हो जाएंगे उसके बाद जब हम प्रैक्टिस करेंगे तो हम इसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। आज का सेशन हम यहीं पे एंड अप करते हैं। आई होप सो कि आप लोग को समझ आया होगा, और समझ आया होगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को हम एंड अप करते हैं। Till then keep learning, keep practicing. Thank you and bye bye.